samsung नाम सुनते ही स्मार्टफोन, टीवी और इन जैसी टेक्नोलॉजी से जुड़े प्रोडक्ट्स हमारे दिमाग में आते हैं, पर क्या आपको पता है कि samsung ने अपनी शुरुआत एक किराने के दुकान से की थी? क्यों चौंक गए ना? जी हाँ, ये तो सिर्फ एक छोटी सी बात थी, पर इसके जैसे और भी कई सारे फैक्ट्स हैं samsung के बारे में जिसे आप शायद नहीं जानते होंगे। तो शुरू करते हैं samsung की शुरुआत से। फैक्ट नंबर वन, वैसे तो samsung अभी दुनिया के सबसे बड़े टेक ब्रांड्स में से एक है, पर इसकी शुरुआत एक ग्रोसरी स्टोर के रूप में 1938 में हुई थी और samsung इस ग्रोसरी स्टोर में फल, सब्जियों के साथ-साथ मछली वगैरह जैसी और भी कई सारी चीज़ें बेचता था। फैक्ट नंबर टू, samsung को कोरिया के देगू में ली ब्योंग चुल ने 1 मार्च 1938 में शुरू किया था और 30 साल बाद यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इलेक्ट्रॉनिक्स में कदम रखने से पहले samsung ने इंश्योरेंस, टेक्सटाइल्स, शुगर रिफाइनरी जैसी कई डिफरेंट इंडस्ट्रीज में भी अपने हाथ आजमाए। फैक्ट नंबर थ्री, samsung अपने साथ-साथ अपने कंपटीटर्स का ध्यान भी बड़े अच्छे से रखता है, जैसे एप्पल, वीवो और ओप्पो वगैरह के। सुनकर थोड़ा अटपटा लग रहा होगा, लेकिन ये बात सच है। samsung डिस्प्ले बनाने के मार्केट में बहुत बड़ा नाम है और आईफोन में जो हम डिस्प्ले यूज़ करते हैं वो भी samsung ही बनाता है। इसके अलावा और भी कई सारे ब्रांड्स samsung के बनाए हुए डिस्प्ले का ही इस्तेमाल करते हैं। फैक्ट नंबर फोर, आज तो सभी लोग स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हैं, पर एक वक्त ऐसा था जब कीपैड फ़ोन का चलन था और सीडीएमए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हर जगह किया जाता था। तो आपको बता दें, इस क्षेत्र में भी samsung ने सबसे पहले बाजी मारी थी और लॉन्च किया था अपना पहला डिजिटल हेडसेट जिसका नाम था samsung एच सी एच हंड्रेड, जो इस टेक्नोलॉजी पर काम करता था। Fact number five, Samsung Galaxy S four आपको शायद याद हो, एक ज़माने में ये एक बहुत पॉपुलर स्मार्टफोन था। अब ये फ़ोन कितना ज़्यादा पॉपुलर था इसका अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हो कि इसकी 18 मिलियन यूनिट बिकी थी, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है और जिसका कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल है samsung को इतने बड़े ब्रांड बनाने में। खैर, क्या आपने भी कभी samsung का कोई प्रोडक्ट यूज़ किया है? कमेंट में ज़रूर बताना और अगर वीडियो पसंद आई है और आप samsung के फ़ोन से इसे देख रहे हो तो लाइक भी ज़रूर करना।